हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल शेखावाटी लेक्चर में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर रघुवीर सिंह मौर्य। दोस्तों, राजस्थान में कृषि का ये दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, आपके सामने राजस्थान का मानचित्र दिया हुआ है। इस मानचित्र में अपन जिलेवार ये देखेंगे कि कौन कौन से केंद्र या मंडियाँ जो है किस जिले के अंदर है। तो सबसे पहले गंगानगर, देखिए केंद्रीय कृषि फार्म सूरतगढ़, ये गंगानगर के अंदर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। केंद्रीय कृषि फार्म सूरतगढ़ कहाँ है? श्री गंगानगर जिले में। दूसरा है केंद्रीय कृषि फार्म जेतसर या जेतसर कृषि फार्म किस जिले में स्थित है? गंगानगर के अंदर। और किन्नू मंडी ये कहाँ है? श्री गंगानगर में। किन्नू मंडी किस जिले में स्थित है? गंगानगर के अंदर है, ठीक है। अब बात करते हैं बीकानेर की। देखिए बीकानेर के अंदर एक तो खजूर अनुसंधान केंद्र है, याद रखना, खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? बीकानेर में। फिर है बेर अनुसंधान केंद्र, बेर अनुसंधान केंद्र भी बीकानेर में स्थित है। इसके अलावा मूंगफली मंडी, राजस्थान में मूंगफली मंडी किस जिले में स्थित है? बीकानेर के अंदर। और ऊन मंडी, ऊन मंडी भी राजस्थान के अंदर बीकानेर जिले के अंदर ही स्थित है। इसके बाद देखिए जयपुर की बात करते हैं। देखिए जयपुर के अंदर कौन कौन से कृषि अनुसंधान केंद्र और मंडियां स्थित हैं। देखिए सबसे पहले टिंडा मंडी, टिंडा मंडी शाहपुरा जयपुर के अंदर स्थित है। शाहपुरा जयपुर में टिंडा मंडी स्थित है, ठीक है। फिर है आंवला मंडी। दोस्तों आंवला मंडी चोमू जयपुर में स्थित है। फिर है टमाटर मंडी, टमाटर मंडी बस्सी जयपुर के अंदर स्थित है, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा जयपुर में स्थित है, याद रखना। केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? दुर्गापुरा जयपुर में। उसके बाद में चौधरी चरण सिंह राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान, चौधरी चरण सिंह राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान एन आई ए एम, ये कहाँ स्थित है? ये जयपुर के अंदर स्थित है। तो जयपुर के अंदर ये कृषि से रिलेटेड प्रमुख मंडियां और अनुसंधान केंद्र स्थित है। एग्जाम में प्रश्न जो आता है वो इन्हीं के अंदर से आता है दोस्तों। इसके बाद देखिए अपन बात करेंगे जीरा मंडी। दोस्तों राजस्थान में जीरा मंडी कहाँ पर है? ये है मेड़ता सिटी नागौर में, मेड़ता सिटी नागौर में जीरा मंडी है, ठीक है। फिर आइए प्याज मंडी। दोस्तों प्याज मंडी है अलवर के अंदर। नक्शे के हिसाब से आपको याद हो जाएंगे, इसलिए मैंने इस प्रकार से बनाया है। तो प्याज मंडी राजस्थान में किस ज़िले में है? अलवर ज़िले के अंदर है दोस्तों। फिर है मिर्च मंडी। मिर्च मंडी के लिए कौन सा जिला फेमस है? टोंक। टोंक के अंदर मिर्च मंडी है, ठीक है। फिर है अमरूद मंडी। दोस्तों सवाई माधोपुर जिले के अंदर अमरूद मंडी है।
इसके बाद देखिए राजस्थान में धनिया मंडी, धनिया मंडी बूंदी जिले के अंदर स्थित है, बूंदी के अंदर धनिया मंडी है, ठीक है। फिर है लहसुन मंडी, राजस्थान में लहसुन मंडी है छिपा बड़ौद, याद रखना लहसुन मंडी है छिपा बड़ौद बारह के अंदर, ठीक है। फिर है अश्वगंधा मंडी और संतरा मंडी, ये है झालावाड़ के अंदर, याद रखना झालावाड़ जिले में किन किन की मंडी है, एक तो अश्वगंधा की मंडी है और एक संतरा की मंडी है, ठीक है। इसके इसके बाद देखिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है जीरा मंडी, राजस्थान में जीरा मंडी कहाँ पर है? जोधपुर के अंदर है। और काजरी और आफरी बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे विस्तार से इनके बारे में मैंने जानकारी प्रदान की है। काजरी कहाँ पर स्थित है? जोधपुर में। आफरी कहाँ पर स्थित है? जोधपुर में, ठीक है। उसके बाद आइए फूल मंडी, दोस्तों फूल मंडी पुष्कर के अंदर स्थित है, यानी अजमेर के अंदर, ठीक है। फूल मंडी के लिए पुष्कर अजमेर प्रसिद्ध है। फिर है राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र ये तबीजी अजमेर में स्थित है, याद रखना तबीजी अजमेर में राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है। फिर आ जाओ सोजत पाली, ठीक है ना, सोजत पाली ये किसके लिए है? मेहंदी के लिए, मेहंदी के लिए सोजत पाली, ठीक है। फिर इसबगोल के लिए दोस्तों भीनमाल प्रसिद्ध है, इसबगोल के लिए भीनमाल यानी जालोर प्रसिद्ध है, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मिश्रित कृषि में सम्मिलित है, मिश्रित कृषि में सम्मिलित है। पहला देखिए विभिन्न फसलों को योजनाबद्ध तरीके से उगाना, या रबी एवं साथ साथ खरीफ फसलों को उगाना, या कई तरह की फसलें उगाना तथा पशुपालन भी करना, और या फसलों के साथ सब्जियों को भी उगाना। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, कई तरह की फसलें उगाना तथा पशुपालन भी करना, यानी कृषि और पशुपालन कार्य एक साथ करना, ये क्या कहलाता है? मिश्रित कृषि कहलाता है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेकंड ग्रेड दो हज़ार दस में भी आया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, शुष्क यानी बारानी कृषि का आशय है, शुष्क यानी बारानी कृषि का आशय है। ऑप्शन देखिए, कृषि कार्य वर्षा पर आधारित, दूसरा है कम पानी की आवश्यकता वाली फसलों को उगाना, तीसरा है शीघ्र पकने वाली फसलों को उगाना, और चौथा है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये सेकंड ग्रेड दो हज़ार बारह के अंदर आया हुआ है, इसका सही उत्तर होगा चार नंबर का उपयुक्त सभी। दोस्तों शुष्क या बारानी यानी dry dry farming, dry farming का मतलब क्या होता है? शुष्क क्षेत्रों में वर्षा जल का सुनियोजित संरक्षण व उपयोग करके कम पानी की आवश्यकता वाली और शीघ्र पकने वाली फसलों की कृषि करना।
अगला क्वेश्चन देखिए, एक ही वर्ष में एक ही खेत में चार फसलें उगाना कहलाता है। एक ही वर्ष में और एक ही खेत में चार फसलें उगाना क्या कहलाता है? ऑप्शन है रोपण कृषि, रिले क्रॉपिंग, समुच्चय कृषि या कृषि वानिकी। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का रिले क्रॉपिंग। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये आर एस प्री दो हज़ार पंद्रह में आया हुआ है। राजस्थान में वालरा कृषि का एक प्रकार है। राजस्थान में वालरा कृषि का एक प्रकार है। ऑप्शन है पर्वतीय कृषि, स्थानांतरित कृषि, शुष्क कृषि, आर्द्र व शुष्क कृषि। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है स्थानांतरित कृषि। दोस्तों स्थानांतरित कृषि का ही एक प्रकार राजस्थान के अंदर वालरा होता है। आगे विस्तार से इसके बारे में जानकारी दी गई है, लेकिन मैं इतना आपको बता देता हूं कि ये जो स्थानांतरित कृषि है इसके ऊपर एग्जाम में बहुत बार दोस्तों क्वेश्चन आते हैं, लगभग लगभग इस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है चेना, झूमिंग कृषि, वालरा या कुमारी। दोस्तों ये राजस्थान पुलिस कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार अठारह में आया हुआ क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर होगा सेकंड नंबर का झूमिंग कृषि। स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में झूमिंग कृषि के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, राजस्थान के दक्षिण पूर्वी पहाड़ी क्षेत्रों में आदिवासियों द्वारा की जाने वाली झूम कृषि को कहते हैं। ये आर एस प्री दो हज़ार तेरह में आया हुआ है। देख लो दोस्तों, झूमिंग कृषि यानी स्थानांतरित कृषि पर तीन क्वेश्चन तो मैंने आपके सामने लिख दिए, बाकी पेपर मेरे पास उपलब्ध नहीं है, वरना मैं और भी लग, आपको बता देता, लेकिन इस टॉपिक पर एग्जाम में निश्चित रूप से प्रश्न आते हैं। तो ऑप्शन देखिए, शुष्क खेती, वालरा, स्ट्रिप फार्मिंग या प्लांटेशन फार्मिंग। तो इसका सही उत्तर होगा सेकंड नंबर का वालरा। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, स्थानांतरित कृषि या झूमिंग कृषि के बारे में पूरी जानकारी मैंने यहाँ पर दी है। देखिए, राजस्थान में आदिवासी क्षेत्रों डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, बारां आदि में झूमिंग कृषि की जाती है। याद रखना, दो क्वेश्चन बन गए, एक तो आदिवासी जिले कौन कौन से है, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर और बारां। ठीक है, अब आदिवासी क्षेत्रों में कौन सी खेती की जाती है, झूमिंग कृषि की जाती है। ठीक है, इसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कहा जाता है। याद रखना, झूमिंग कृषि के दो अन्य नाम भी हैं, याद रखना। एक तो है स्थानांतरित कृषि, दूसरा शिफ्टिंग कल्टीवेशन। ठीक है, एग्जाम में कोई सा भी क्वेश्चन आ सक कोई सा भी नाम आ सकता है। ठीक है, अगला देखिए, इस प्रकार की कृषि में पहाड़ी व वन क्षेत्रों में वन एवं पेड़ पौधों को जलाकर जमीन को साफ कर उस पर दो तीन वर्ष खेती करने के पश्चात उसे छोड़कर किसी अन्य स्थान पर इसी तरह कृषि कार्य किया जाता है। ठीक है, भीलों द्वारा की गई झूमिंग कृषि को दाजिया व चीमाता कहा जाता है तथा शहरियाओं द्वारा की गई झूम कृषि को वालरा कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। भीलों द्वारा की गई झूमिंग कृषि को क्या कहते हैं? दाजिया और चीमाता। और शहरियों द्वारा की गई झूमिंग कृषि को या झूम कृषि को क्या कहते हैं? वालरा कहते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, लेकिन मेरे पास हर एग्जाम का पेपर उपलब्ध नहीं है इसलिए मैं बता नहीं सकता, लेकिन अपने अनुभव से बता रहा हूँ कि एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन इसके अंदर मैं वीडियो के अंदर आपके लिए लेकर आता हूँ। ठीक है, देखिए, एक विशेष प्रकार की खेती जिसमें रबड़, चाय, कहवा आदि मुख्यतया निर्यात हेतु उगाए जाते हैं। ठीक है, ऑप्शन देखिए, mixed farming, shifting farming, strip farming या प्लांटेशन फार्मिंग। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का प्लांटेशन फार्मिंग। दोस्तों एक विशेष प्रकार की खेती जिसमें रबड़, चाय, कहवा आदि बड़े पैमाने पर केवल निर्यात के लिए मुख्य रूप से उगाए जाते हैं, तो उसको रोपण कृषि या प्लांटेशन फार्मिंग कहा जाता है। रोपण कृषि या प्लांटेशन फार्मिंग। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पहाड़ी क्षेत्रों में समस्त कृषि कार्य और फसलों की बुआई ढाल के विपरीत करना। पहाड़ी क्षेत्रों में समस्त कृषि कार्य और फसलों की बुआई ढाल के विपरीत करना किस प्रकार की कृषि है? ऑप्शन है समुच्च कृषि, पाटीदार खेती, रोपण कृषि या रिले क्रॉपिंग। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है फर्स्ट नंबर का समुच्च कृषि। दोस्तों इस कृषि के अंदर क्या होता है, पहाड़ी क्षेत्र होते हैं। पहली बात तो पहाड़ी क्षेत्रों में होता है कृषि। दूसरी बात क्या होता है कि पहाड़ का जो ढाल होता है उस ढाल के विपरीत क्या होता है, समस्त कृषि कार्य किया जाता है और फसलों की बुआई वगैरह की जाती है ताकि वर्षा होने से मृदा क्षरण को कम से कम किया जा सके। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ढालू भूमि में, ये डालू लिखा गया दोस्तों, ढालू है, ढालू भूमि में मृदा क्षरण कम करने वाली तथा अन्य फसलों को एक के बाद एक पट्टियों में डाल के विपरीत बोना किस प्रकार की कृषि है? ठीक है, ऑप्शन देखिए समुच्च कृषि, पाटीदार खेती, रोपण कृषि या रिले क्रॉपिंग। तो इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का पाटीदार कृषि या खेती। दोस्तों स्ट्रिप फार्मिंग भी बोलते हैं इसको, स्ट्रिप फार्मिंग। इसमें क्या होता है, इसमें ढालू भूमि में मृदा क्षरण को कम करने वाली जो फसलें होती है जैसे मूंग, उड़द, घास आदि तथा अन्य फसलों को एक के बाद एक पट्टियों में ढाल के विपरीत इस प्रकार से बोया जाता है ताकि मृदा का कटाव यानी मृदा क्षरण कम से कम हो सके। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जामों के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। एग्जाम का नाम मैंने लिखा नहीं है क्योंकि हर एग्जाम का पेपर मेरे पास उपलब्ध नहीं है, लेकिन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। देखिए, कृषि के साथ साथ फसल चक्र में पेड़ों व बागवानी की खेती करना कहलाता है। कृषि के साथ साथ पेड़ों और बागवानी की खेती करना क्या कहलाता है? ऑप्शन देखिए, समुच्च कृषि, पाटीदार खेती, झूमिंग कृषि या कृषि वानिकी। तो इसका सही उत्तर है चार नंबर का कृषि वानिकी। दोस्तों इसमें क्या करते हैं, इसमें कृषि के साथ साथ में पेड़ों की, बागवानी की, झाड़ियों की खेती वगैरह करते हैं ताकि फसल और चारा उत्पादित किया जा सके।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। ऑप्शन है तबीजी अजमेर, तिजारा अलवर, सेवर भरतपुर या सिमलिया बारा। तो दो, दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का सेवर भरतपुर। दोस्तों सेवर भरतपुर में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये कॉलेज व्याख्याता दो हज़ार सोलह में आया हुआ है। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र एन एम आर सी की सेवर में स्थापना हुई। ऑप्शन है दो हज़ार सात में, उन्नीस सौ तिरानवे में, दो हज़ार तीन में या दो हज़ार चार में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का उन्नीस सौ तिरानवे में। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र जो सेवर में स्थित है उसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। अब देखिए दोस्तों राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र के बारे में पूरी जानकारी देखिए। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर में स्थित है, याद रखना। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? सेवर भरतपुर में, ठीक है। इसकी स्थापना बीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। राष्ट्रीय अनुसंधान सॉरी राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, ठीक है। यह भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा राजस्थान में कृषि यानी सरसों विकास के लिए स्थापित एक राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट का है दोस्तों, राजस्थान गवर्नमेंट का नहीं है, ठीक है। फिर दो हज़ार नौ में इस केंद्र को सरसों अनुसंधान निदेशालय के रूप में परिवर्तित कर दिया गया था, याद रखना। वर्तमान में इसका जो नाम है वो है राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान निदेशालय, और ये नाम कब रखा गया था? दो हज़ार नौ में। इससे पहले इसका नाम था राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र, ठीक है। इसके बाद देखिए इसके द्वारा किसानों को सरसों की उन्नत किस्म के बीज वितरित करने के लिए प्रत्येक वर्ष सितंबर माह में बीज पखवाड़े का आयोजन किया जाता है, याद रखना। बीज पखवाड़े का आयोजन राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र द्वारा किस माह में किया जाता है? सितंबर माह में किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र उद्यानिकी अनुसंधान केंद्र स्थित है। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र उद्यानिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बीकानेर में, भरतपुर में, जोधपुर में, अजमेर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा फर्स्ट नंबर का बीकानेर में। अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र उद्यानिकी अनुसंधान केंद्र बीकानेर की स्थापना हुई थी। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र उद्यानिकी अनुसंधान केंद्र बीकानेर की स्थापना किस वर्ष हुई थी दोस्तों? बहुत एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ अस्सी में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान आफरी, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान आफरी स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में बहुत बार आता है दोस्तों। ऑप्शन है जैसलमेर में, चूरू में, श्री गंगानगर में या जोधपुर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का, जोधपुर में। अगला क्वेश्चन देखिए, arid forest research institute, arid forest research institute यानी आफरी की स्थापना हुई थी, किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन देखिए उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ पिचासी में, उन्नीस सौ उनसठ में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, उन्नीस सौ पिचासी में। अब देखिए दोस्तों आफरी के बारे में पूरी जानकारी देखिए। आफरी का पूरा नाम है एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट। कई बार एग्जाम में इंग्लिश में भी आ जाता है, एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, ठीक है। इस संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ पिचासी में जोधपुर में की गई थी। आफरी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पिचासी में। आफरी कहाँ स्थित है? जोधपुर में, ठीक है। ये संस्थान भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद देहरादून के अधीन स्थापित एक क्षेत्रीय अनुसंधान संस्थान है, ठीक है। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद के द्वारा की गई थी। और भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद जो संस्थान है इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? देहरादून के अंदर स्थित है। फिर है ये मरुस्थलीय क्षेत्र में वन अनुसंधान का एक प्रमुख केंद्र है। जो शुष्क और अर्धशुष्क मरुस्थलीय प्रदेश है दोस्तों, वहाँ पर जैव विविधता का संरक्षण करना और वानस्पतिक संरक्षण करना, वानस्पतिक विकास करना, ये इस संस्था का उद्देश्य है। अब देखिए दोस्तों बहुत शानदार क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। भले मैंने यहाँ पर एग्जाम का नाम नहीं लिखा, लेकिन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, आता है क्वेश्चन। काजरी पर क्वेश्चन निश्चित रूप से आता है दोस्तों। काजरी नहीं बल्कि काजरी आफरी है ना, ये जो दो तीन संस्थान है काजरी, आफरी और सेवर, इन तीनों संस्थाओं में एक संस्था पर एक पेपर में निश्चित रूप से क्वेश्चन आता है। तो इसको देखिए आप, central arid zone research institute यानी काजरी की स्थापना हुई थी। ऑप्शन है उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ पिचासी में और उन्नीस सौ उनसठ में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का, उन्नीस सौ उनसठ में। दोस्तों काजरी की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान यानी काजरी स्थित है। ऑप्शन है जोधपुर में, बीकानेर में, भरतपुर में, गंगानगर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर आएगा फर्स्ट नंबर का, जोधपुर में। दोस्तों एग्जाम का नाम चाहे मैं किसी प्रश्न के आगे नहीं लिख रहा हूं, लेकिन ये प्रश्न एग्जाम के अंदर आए हुए हैं दोस्तों, एक बार नहीं बहुत बार आए हुए हैं।
अब देखिए दोस्तों काजरी के बारे में डिटेल। यह भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा राजस्थान में स्थापित एक राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में जोधपुर में की गई थी। कितने क्वेश्चन बन गए दोस्तों? काजरी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा। काजरी क्या है? सेंट्रल गवर्नमेंट की संस्था है, ठीक है। ये कहाँ पर है? जोधपुर में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी, ठीक है। फिर है काजरी, दोस्तों मिस्टेक होगी लिखने में, काजरी है। काजरी का पूरा नाम है Central Arid Zone Research Institute. दोस्तों इंग्लिश में आ जाता है एग्जाम में तो अपने चक्कर में पड़ जाते हैं, तो जिनको इंग्लिश नहीं आती वो तो बेचारे चक्कर में पड़ेंगे ही ना। तो इंग्लिश में इसका नाम है Central Arid Zone Research Institute और हिंदी में इसका नाम है केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान या केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, ठीक है। इस काजरी के चार क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र है, याद रखना, काजरी के चार क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र हैं, जिनमें तीन केंद्र तो राजस्थान में कहाँ कहाँ हैं? जैसलमेर, बीकानेर और पाली, ठीक है। और एक है राजस्थान के बाहर, वो है भुज, गुजरात में। अब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गए दोस्तों यहाँ पर कि काजरी का क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र राजस्थान से बाहर किस स्थान पर है, तो चार ऑप्शन दे देंगे, तो क्या क्या आएगा उत्तर? भुज, गुजरात में। और एक इस प्रकार से आ सकता है कि निम्न में से काजरी का क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र किस जिले में नहीं है या कहाँ पर नहीं है, तो तीन तो आपके सामने दिए हुए, एक ऑप्शन में दूसरा दे देंगे, ठीक है। तो आपको ये अच्छी तरह से याद करने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम का नाम चाहे मैंने नहीं लिखा है लेकिन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ है। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है, ऑप्शन है तबीजी अजमेर, लालगढ़ बीकानेर में, सेवर भरतपुर में, दुर्गापुरा जयपुर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा तबीजी अजमेर में। दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि कई बार तबीजी की जगह डुमाड़ा भी आ जाता है, डुमाड़ा, डुमाड़ा, ठीक है ना। तो डुमाड़ा भी आ सकता है, तबीजी भी आ सकता है, अजमेर भी आ सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई थी, किस वर्ष हुई थी दोस्तों? ऑप्शन है उन्नीस सौ निन्यानवे में, दो हज़ार में, दो हज़ार एक में या उन्नीस सौ तिरानवे में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है दो हज़ार के अंदर, दो नंबर का सही है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बेर एवं खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय बेर एवं खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बीकानेर में, भरतपुर में, अजमेर में या जयपुर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है फर्स्ट नंबर का बीकानेर में। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये भी एग्जाम के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ है क्वेश्चन है। केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन है लालगढ़ बीकानेर में, सेवर भरतपुर में, तबीजी अजमेर में या दुर्गापुरा जयपुर में। तो इसका सही उत्तर है चार नंबर का दुर्गापुरा जयपुर में।
अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा जयपुर की स्थापना हुई थी। केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा जयपुर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ तैंतालीस में, उन्नीस सौ इक्यावन में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, उन्नीस सौ तैंतालीस में। अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय कृषि फार्म सूरतगढ़ की स्थापना हुई थी या सूरतगढ़ कृषि फार्म की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ छप्पन में या उन्नीस सौ इक्यावन में। इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, उन्नीस सौ छप्पन में। ये भी बहुत बहुत बार एग्जाम के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, सूरतगढ़ कृषि फार्म किस जिले में है? सूरतगढ़ कृषि फार्म किस जिले में है? ऑप्शन देखिए, अजमेर में, बीकानेर में, अलवर में, गंगानगर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा चार नंबर का, गंगानगर में। दोस्तों ये क्वेश्चन भी एग्जाम के अंदर आया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूरतगढ़ कृषि फार्म गंगानगर की स्थापना किसके सहयोग से की गई थी? सूरतगढ़ कृषि फार्म गंगानगर की स्थापना किसके सहयोग से की गई थी? ऑप्शन देखिए, कनाडा के, अमेरिका के, सोवियत संघ के या ब्रिटेन के। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, सोवियत संघ के, जिसको वर्तमान में रूस के नाम से जाना जाता है या सोवियत रूस के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, जैतसर कृषि फार्म, जैतसर कृषि फार्म की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? ऑप्शन है कनाडा के, अमेरिका के, सोवियत संघ के या ब्रिटेन के। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है एक नंबर का, कनाडा के सहयोग से। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैतसर कृषि फार्म कहाँ स्थित है? जैतसर कृषि फार्म कहाँ स्थित है? ऑप्शन है श्री गंगानगर में, बीकानेर में, जयपुर में या अलवर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है फर्स्ट नंबर का, श्री गंगानगर में। जैतसर कृषि फार्म और सूरतगढ़ कृषि फार्म दोनों ही दोस्तों श्री गंगानगर में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जैतसर कृषि फार्म की स्थापना कब हुई थी? जैतसर कृषि फार्म की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन देखिए, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ सत्तावन में या उन्नीस सौ उनसठ में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का, उन्नीस सौ बासठ में। दोस्तों कई जगह कई गाइडों के अंदर उन्नीस सौ चौंसठ भी दे रखा है, तो आपको एग्जाम के अंदर जो ऑप्शन आए, जैसे बासठ आए तो बासठ करना है, चौंसठ आए तो चौंसठ करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस उद्यानिकी फसल को पीले सोने के नाम से जाना जाता है? एग्जाम में आया हुआ है दोस्तों ये क्वेश्चन, मैं भले ही एग्जाम का नाम यहाँ नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। किस उद्यानी फसल को पीले सोने के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है अश्वगंधा, शतावर, जोजोबा या जेट्रोफा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, जोजोबा।
देखिए दोस्तों, जोजोबा के बारे में पूरी जानकारी मैंने यहाँ पर प्रदान कर दी है, एग्जाम में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, देख लो आप। देखिए जोजोबा होहोबा पीले सोने के नाम से प्रसिद्ध एक नई उद्यानिकी फसल है जो रेगिस्तानी इलाकों में आसानी से उगाई जा सकती है। दोस्तों इन लाइनों में कितने क्वेश्चन तैयार हो गए। देखिए जोजोबा का ही दूसरा नाम है होहोबा, ठीक है, और जोजोबा या होहोबा को क्या बोलते हैं, पीले सोने के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और ये क्या है, एक उद्यानिकी फसल है। ऑप्शन आ गया निम्न में से उद्यानिकी फसल है या नहीं है, ठीक है। फिर देखिए अगला, भारत में जोजोबा का पौधा पौधा सर्वप्रथम काद काजरी द्वारा, दोस्तों मिसप्रिंट हो गया लिखने में, काजरी नहीं है काजरी है, काजरी द्वारा उन्नीस सौ पैंसठ में इजराइल से लाया गया था। याद रखना, भारत में ये जो जोजोबा का पौधा है ये उन्नीस सौ पैंसठ में काजरी के द्वारा इजराइल से लाया गया था, ठीक है। फिर है इसकी खेती को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान जोजोबा पौधारोपण एवं अनुसंधान योजना एजोर्प द्वारा इजराइल की तकनीकी मदद से दो जोजोबा फार्म स्थापित किए गए हैं, एक ढंड जयपुर में, दूसरा फतेहपुर सीकर में। अब इन लाइनों के अंदर कितने क्वेश्चन तैयार हो गए अच्छी तरह देखो आप कि राजस्थान जोजोबा पौधारोपण एवं अनुसंधान योजना, ठीक है, ये एजोर्प, एजोर्प का फुल फॉर्म है राजस्थान जोजोबा पौधारोपण और अनुसंधान योजना। ये किस देश की तकनीकी मदद से संचालित की जा रही है, इजराइल। फिर जोजोबा फार्म स्थापित किए गए हैं राजस्थान में, दो जोजोबा फार्म स्थापित किए गए हैं, किसकी तकनीकी मदद से, इजराइल की तकनीकी मदद से, और किस योजना के तहत, एजोर्प योजना के तहत, ठीक है। और कहाँ कहाँ पर, एक तो ढंड जयपुर में, दूसरा फतेहपुर सीकर में। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, कौन से जिलों का युगम राजस्थान में कत्था, कत्था का वानस्पतिक नाम है अकेसिया कटेचू, ठीक है, का मुख्य उत्पादक है। ऑप्शन है सीकर हनुमानगढ़, उदयपुर चित्तौड़गढ़, भरतपुर अलवर या बांसवाड़ा बारा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का, उदयपुर और चित्तौड़गढ़। ये जो जिलों का युग्म है ये राजस्थान में कत्था यानी अकेसिया कटेचू का मुख्य उत्पादक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। आपको इनमें से गलत जो युग्म है उसको बताना है। और दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर आया हुआ है, थर्ड ग्रेड दो हज़ार तेरह के अंदर आया हुआ है। तो देखिए, मेहंदी सोजत, लहसुन बारा, इसबगोल जालोर, किन्नू बूंदी। तो दोस्तों यहाँ पर गलत जो ऑप्शन है वो है चार नंबर का किन्नू बूंदी। बाकी मेहंदी जो है वो सोजत के, सोजत जो है वो मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है, बारा जो है वो लहसुन के लिए प्रसिद्ध है, जालोर जो है वो इसबगोल के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन बूंदी किन्नू के लिए प्रसिद्ध नहीं है। चार नंबर का ऑप्शन गलत है। अगला क्वेश्चन देखिए, देश की कितने प्रतिशत बंजर भूमि राजस्थान में है? देश की कितने प्रतिशत बंजर भूमि राजस्थान में है? ऑप्शन है बारह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत या तीस प्रतिशत। दोस्तों इसका सही उत्तर है थर्ड नंबर का बीस प्रतिशत।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नागौर किस खुशबूदार उपज के लिए प्रसिद्ध है? नागौर किस खुशबूदार उपज के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है मेथी, हींग, धनिया या पुदीना। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा पहले नंबर का मेथी। दोस्तों नागौर जिला खुशबूदार मेथी की उपज के लिए प्रसिद्ध है। ये खुशबूदार मेथी जो है इसको हरी मेथी भी कहा जाता है और पान मेथी भी कहा जाता है। याद रखना, इसको हरी मेथी भी कहा जाता है और इसको पान मेथी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, राजस्थान में मूंगफली का सबसे ज़्यादा उत्पादन किस जिले में होता है? राजस्थान में मूंगफली का सबसे ज़्यादा उत्पादन किस जिले में होता है? ऑप्शन है बीकानेर में, उदयपुर में, जोधपुर में या बूंदी में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है एक नंबर का बीकानेर में। दोस्तों राजस्थान में बीकानेर जिला मूंगफली उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है, याद रखना। और बीकानेर का जो स्थान है लूणकरणसर, तो लूणकरणसर जो कस्बा है ये मूंगफली के अधिक उत्पादन के कारण राजस्थान का राजकोट कहलाता है। याद रखना, राजस्थान का राजकोट किसको कहा जाता है? लूणकरणसर बीकानेर को। क्यों? क्योंकि लूणकरणसर में सबसे ज़्यादा मूंगफली का राजस्थान के अंदर उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, राजस्थान में संतरा उत्पादन में अग्रणी जिला है। राजस्थान में संतरे का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस जिले में होता है? ऑप्शन है बीकानेर, उदयपुर, जोधपुर या झालावाड़। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का झालावाड़। दोस्तों झालावाड़ जिला राजस्थान में संतरे के उत्पादन में टॉप पर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा राजस्थान में राष्ट्रीय स्तर के अनुसंधान केंद्र स्थापित किए गए हैं। इसमें राष्ट्रीय स्तर के कृषि अनुसंधान कौन से हैं ये देखना आपको, जो कृषि अनुसंधान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा स्थापित किए गए हैं। ठीक है, पहला है आमेर जयपुर और बीछवाल बीकानेर, दूसरा बस्सी चित्तौड़गढ़ व मांगरोल बारां, तीसरा दुर्गापुरा जयपुर व शाहपुरा भीलवाड़ा और चौथा है तबीजी अजमेर व सेवर भरतपुर। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का तबीजी अजमेर व सेवर भरतपुर। ये राजस्थान में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा स्थापित राष्ट्रीय स्तर के अनुसंधान केंद्र हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये लेब असिस्टेंट दो हज़ार सोलह के अंदर आया हुआ है दोस्तों। राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिलों में होता है? राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिलों में होता है? ऑप्शन है कोटा, बूंदी, बारां या झालावाड़, अजमेर, सिरोही या राजसमंद, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और या बांसवाड़ा, हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का बांसवाड़ा, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर। ये जो जिले हैं ये जिले अमेरिकी कपास के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं। अमेरिकी कपास का उत्पादन इन जिलों के अंदर होता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जे ई एन डिग्री दो हज़ार सोलह के अंदर आया हुआ है, देख लो। और भी पेपरों में आया हुए आए हुए क्वेश्चन है दोस्तों ये, लेकिन अब हर पेपर मेरे पास उपलब्ध नहीं है ना, तो क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का मुख्य सोयाबीन उत्पादक कृषि जलवायु खंड है। मुख्य सोयाबीन उत्पादक कृषि जलवायु खंड कौन सा है इनमें से? ऑप्शन देखिए, आर्द्र दक्षिणी मैदान या बाढ़ संभाव्य पूर्वी मैदान या आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदान या अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदान। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये सेकंड ग्रेड दो हज़ार सात के अंदर आया हुआ है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। सूढ़ है, सूढ़ है। ऑप्शन है फसल की निराई करना या पेड़ों की टहनियाँ छांटना या खेत जोतने से पहले खेत में झाड़ झंखाड़ साफ करना या खेत में बरसात से पहले हल चलाना। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तीन नंबर का, खेत जोतने से पहले खेत में झाड़ झंखाड़ साफ करना, इसको क्या बोलते हैं? सूढ़ बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से किस फसल के लिए सर्वाधिक जल की आवश्यकता होती है? निम्न में से किस फसल के लिए सर्वाधिक जल की आवश्यकता होती है? ऑप्शन है गेहूं, ज्वार, चना या चावल, जिसको धान भी बोलते हैं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन फॉरेस्ट गार्ड दो हज़ार तेरह की एग्जाम के अंदर आया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन भी फॉरेस्ट गार्ड दो हज़ार तेरह के एग्जाम में आया हुआ है। निम्न में से कौन सी फसल खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में मदद करती है? कौन सी फसल खेत की उर्वरा शक्ति, उपजाऊ शक्ति बढ़ाने में मदद करती है? ऑप्शन है गेहूं, मक्का, गन्ना या उड़द आदि फसलें। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का, उड़द आदि जो फसलें हैं ये फसलें गेहूं सॉरी खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में मदद करने का कार्य करती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, राजस्थान का कौन सी खाद्यान्न फसल के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान है? कौन सी खाद्यान्न फसल के उत्पादन में राजस्थान का भारत में पहला स्थान? ऑप्शन है जौ, मक्का, ज्वार या बाजरा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चार नंबर का, बाजरा। दोस्तों ये क्वेश्चन सेकंड ग्रेड की जो एग्जाम है दो हज़ार ग्यारह की उसके अंदर आया हुआ है और भी एग्जामों के अंदर आया हुआ है। ये क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में माही कंचन, माही धवल और मेघा किसकी किस्में? माही कंचन, माही धवल और मेघा ये किसकी किस्में हैं? ऑप्शन है चना, मक्का, चावल या बाजरा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा दो नंबर का, मक्का। अगला क्वेश्चन देखिए, जल कृषि का संबंध है। जल कृषि का मतलब क्या है? देखिए, पहला है मत्स्य पालन से, दूसरा सिंचित क्षेत्रों में कृषि कार्य से, तीसरा जल द्वारा कृषि कार्य से, चौथा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है एक नंबर का, मत्स्य पालन से। दोस्तों जल कृषि का संबंध जो है वो है मत्स्य पालन से।
अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। गुलाब की खेती और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए आधुनिक मंडी विकसित की गई है। गुलाब की खेती और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए आधुनिक मंडी विकसित की गई। ऑप्शन है खमनोर में, पुष्कर में, उदयपुर में या जयपुर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का, पुष्कर में। तो दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन है, विश्व स्तरीय खजूर टिश्यू कल्चर प्रयोगशाला की स्थापना की गई है। विश्व स्तरीय खजूर टिश्यू कल्चर प्रयोगशाला की स्थापना की गई है। ऑप्शन देखिए, जोधपुर में, बीकानेर में, उदयपुर में या जयपुर में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है एक नंबर का, जोधपुर में। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी विद्यार्थियों तक भी ये वीडियो पहुंच सके और वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सके, प्लस मेरे को भी मोटिवेशन मिल सके, मैं भी और ज़्यादा मेहनत से आपके लिए वीडियो तैयार कर सकूं। दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। वीडियो देख रहे हैं आप, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।